बजन सेंटा अध्याय चियत्तर परमेश्वर यहुदा में जाना गया है उसका नाम इस्राहिल में महान हुआ है उसका मंडब सालेम में और उसका धाम सियोन में है वहाँ उसने चमचमाते तीरों को और ढाल और तलवार को तोड़ कर लड़ाई ही को तोड़ डाला है हे परमेश्वर तू जो जो तिर मैं है तू अहेर्द से भरे हुए पहाडों से अधिक उत्तम और महान है दिन मन वाले लुट गए और भारी नीद में पड़े हैं और सूर्वीरों में से किसी का हाथ न चला हे याकूब के परमेश्वर तेरी घुड़की से रतों समेथ घोड़े भारी नीद में पड़े हैं केवल तू ही भाई योग्य है और जब तू क्रोध करने लगे तब तेरे सामने काउन खड़ा रह सकेगा तो ने स्वर्ग से निरणय सुनाया है प्रित्वी उस समय सुनकर डर गई और चुप रही जब परमेश्वर न्याय करने को और प्रित्वी के सब नम्र लोगों का उद्धार करने को उठा निश्य मनुष्य की जलजलाहट तेरी इस्तुती का कारण हो जाएगी और जो जलजलाहट रह जाए उसको तू रोकेगा अपनी परमेश्वर यहोवा की मन्नत मानो और पूरा भी करो वह जो भई की योग है उसके आसपास की सब उसके लिए भेट ले आए वह तो प्रधानों का अभिमान मिटा देगा वह प्रिथवी के राजाओं को भई योग जान पड़ता है आमीन